हेलो, नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं दीपक कुमार स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने ही चैनल Invest For Wealth में। दोस्तों आज का टॉपिक, जैसे कि मैं पहले ही भी अपने थंबनेल में देख लिया होगा, आज का टॉपिक है Future Retail ग्रुप्स में क्यों गिरावट दर्ज की गई, क्यों गिरावट आई, जबकि मॉर्निंग में मार्केट प्लस था बट फिर भी गिरावट आई है। अभी अगर हम निफ्टी और बैंक निफ्टी की बात करें तो वो डाउन आ गए हैं, लेकिन मॉर्निंग में मार्केट प्लस होने के बावजूद भी इसमें गिरावट आई थी। तो यहाँ पे दो तीन न्यूज़ेज़ है मेरे पास Future Group के रिलेटेड, तो मैं वो आप सबके साथ डिस्कस करूँगा और थोड़ी सी डिस्कस करेंगे इसके लेवल्स के बारे में कि टेक्निकल क्या कह रहा है, क्योंकि देखिए यहाँ पे टेक्निकल इतना ज़्यादा मैटर नहीं कर रहा है इसमें, क्योंकि टोटल टोटल ये शेयर्स रन कर रहे हैं फंडामेंटल्स के ऊपर। तो अगर आज के प्राइस की बात की जाए, सबसे पहले हम निफ्टी और बैंक निफ्टी को पे नज़र घुमाते हैं। निफ्टी की अगर बात की जाए ग्यारह चार सौ बीस चल रहा है, अभी टाइम हो रहा है दो बज के बीस मिनट और चौवालीस रुपये डाउन है। वहीं बैंक निफ्टी की बात की जाए तो बाईस एक सौ चौंतीस चल रहा है और ये तीन सौ पैंतालीस रुपये के अराउंड डाउन है। और सेंसेक्स अड़तालीस सॉरी अड़तीस हज़ार छः सौ चौरासी रुपये चल रहा है, ये भी एक सौ अस्सी पॉइंट के अराउंड डाउन है। तो गिरावट अभी इसमें काफ़ी ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद है। जैसे कि मैंने एक पहले वीडियो बना रखा है कि म्यूचुअल फंड कंपनीज जो हैं वो सेल करेंगी लार्ज कैप में। अगर आप ये वीडियो नहीं देखो तो आई बटन में देख लो, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इस मार्क इस चैनल में हम मार्केट से रिलेटेड न्यूज़ लेके आते हैं और प्लस आपके प्रॉफिट को कैसे मैक्सिमाइज किया जाए वो हम तरकीब यहाँ पर आपको बताते हैं। तो चलिए चलते हैं खबर की तरफ। और Future Retail की अगर बात की जाए तो आप देख पा रहे हो Future Retail में lower circuit लग चुका है और फिर इसमें एफ एल एफ एल में अभी नहीं लगा है, लेकिन एफ ई एल में lower circuit लग चुका है, तकरीबन lower circuit के पास है, lower circuit अप्रॉक्स लग चुका है। तो आज lower circuit दर्ज की गई दो दिन के बढ़त के बाद। तो चलिए चलते हैं, देखते हैं आज आ, क्या क्या रीजंस हुए हैं इसमें, क्यों इसमें आ, गिरावट दर्ज की गई। तो आ, ये तो चलिए सबसे पहले आ, हम न्यूज़ जो है वो डिस्कस करेंगे। ये ये आप देख पा रहे हो the board of direct the board directors of Heritage Food Limited at its meeting held on 11 September. Heritage Food के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने 11 सितंबर को एक मीटिंग किया और उसमें एक कंक्लूजन उन्होंने निकाला कि Future Retail के हमारे पास जितने शेयर्स हैं हम सब सेल करेंगे, डिस्पोज करेंगे। अगर क्वांटिटी सुनेंगे तो दोस्तों हैरान हो जाओगे, एक करोड़ अठहत्तर लाख शेयर्स उनके पास पड़े हैं और ये सेल करने वाले हैं। अब आप सोचो इतना सारा शेयर अगर मार्केट में सेल किया जाएगा तो मार्केट का क्या हाल होगा, मार्केट तो गिरना ही है। इसलिए इसमें एक क्लॉज भी हैं इनके कि आ, एक साथ ये सारे शेयर्स को नहीं सेल करते हैं, ये थोड़े थोड़े करके करते हैं या फिर बल्क डील करते हैं, प्री मार्केट में करते हैं, तो प्री ओपनिंग में करते हैं मार्केट से पहले। तो टोटल इसमें एक कहीं ना कहीं फिर भी बहुत बड़े नंबर ऑफ शेयर्स सेल किए जा रहे हैं, तो गिरावट तो आनी ही आनी है।
तो देखना ये है कि आ, क्या कहाँ तक ये नीचे जाता है, लेवल्स हम आगे डिस्कस करेंगे। तो एक न्यूज़ ये हो गई जो हेरिटेज फूड्स अपने एक करोड़ अठहत्तर लाख शेयर सेल करेंगे। Second news Reliance future group deal को द सीसीआई स्क्रूटनी. तो यहाँ पे सीसीआई अगर हम बताएं आपको सीसीआई क्या है, तो देखिए जब कोई डील होता है, कोई कंपनी मर्ज होती है या फिर कोई कंपनी अक्वायर करती है किसी बड़ी कंपनी को, तो यहाँ पे बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। ऐसा नहीं है जैसे हम सामान दुकान पे गए, कुछ सामान खरीद लिए या उसके दुकान को ही खरीद लिया, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ पे बहुत सारी प्रोसेस होती है, बहुत सारे कॉर्पोरेट अफेयर्स और मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स है, एमईसी है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे हैं जो कि मैटर करती है। बहुत जगह से अप्रूवल की ज़रूरत पड़ती है। वैसे ही सीसीआई है जहाँ जिन यहाँ पे अप्रूवल की ज़रूरत पड़ती है। तो ये क्या करेंगी, पहले ये स्क्रूटनी करेंगी, इंस्पेक्ट करेंगी टोटल डील में क्या क्या कोई कहीं कमी पेशी ना रह जाए। तो यहाँ पे एक इनको लू पॉइंट निकल कर आ रहा है जो कि रिलायंस ने कहा है रिटेल रिटेल का बिजनेस नहीं कर सकते बियानी साहब, बियानी साहब और उनकी फैमिली कोई भी आने वाले पंद्रह सालों तक रिटेल का बिजनेस नहीं कर सकते, मतलब उनकी कंपटीटर नहीं बन सकते। ये क्लॉज होता है हर डील में, बट यहाँ तीन से पाँच साल का होता है, बट इन लोगों ने पंद्रह साल का रखा है रिलायंस ने इनके ऊपर। तो सीसीआई कहीं ना कहीं इस पे जांच कर रही है और ये खबर कहीं ना कहीं सुनने को मिली है, सुनने को ये खबर आ रहा है कि आप आठ से दस साल तक का ही ये रखेंगे, जो नॉन कंपटीटर का एग्रीमेंट होता है आठ से दस साल का ही रखेंगे। तो इसके वजह से भी बाजार बढ़ते बढ़ते रुक गया कि अभी क्या न्यूज़ आएगा कुछ पता नहीं है। एंड थर्ड जो है आज है चौदह तारीख, और अगर मैं बात करूँ चौदह तारीख की तो एफ रिटेल की आज बोर्ड मीटिंग है और ये फाइनेंशियल रिजल्ट्स को लेके स्टैंड लोन और कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आज आने वाली हैं। तीस जून तक के आंकड़े आपके सामने आएंगे कि क्या प्रॉफिट क्या लॉस रहा है। तो ज़्यादातर इसमें लॉसेस की संभावनाएं ज़्यादा हैं क्योंकि लॉकडाउन में सारे स्टोर्स वगैरह बंद थे, इनका रिटेल बिजनेस ठप पड़ा था और खर्चे पड़ रहे थे, तो कहीं ना और सामान भी कुछ लॉस हुआ होगा, नुकसान हुआ होगा, ख़राब हुआ होगा, तो कहीं ना कहीं इसको इनको लॉस लगने वाला है। इस वजह से भी ये सेंटीमेंट की वजह से मार्केट में गिरावट आ रही है। चौथी मैं डिस्कस करूंगा, आप सबको पता है multi cap mutual fund, multi cap mutual funds बहुत ज़्यादा शेयर्स की सेलिंग करेंगे लार्ज कैप में, उसके वजह से मार्केट में काफ़ी दबाव है और आगे भी दबाव रहेगा। कुछ बॉर्डर सेंटीमेंट्स की वजह से भी मार्केट में दबाव है, तो उसके वजह से भी थोड़ी सी गिरावट दर्ज की जा रही है। तो अगर अभी देखें तो अभी तकरीबन सब में lower circuit लग चुका है। तो अगर देखा जाए तो पाँच पाँच परसेंट की गिरावट दर्ज की जा रही है। एफ रिटेल में पूरा lower circuit कंप्लीट हो गया, lower circuit लग गया है। मेन रीजंस यही हैं इनकी गिरावट की। तो चलते हैं थोड़ी सी टेक्निकल्स देखते हैं कि टेक्निकल्स क्या कहते हैं।
तो ये हम आ गए हैं चार्ट पर और चार्ट की अगर हम बात करें तो हम यहाँ देख पा रहे हैं आज ये जो आ, मैंने एक लाइन ड्रॉ किया है, आप देखिए ये लाइन ninety six to ninety five के रेंज में ये लाइन आ रहा है। और अगर ये स्टॉक 96 टू 95 ब्रेक करता है तो काफ़ी बड़ा गिरावट इसमें देखने को मिलेगा। और अगर ये सस्टेन कर जाता है, ये वैसे बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसका, 95 स्ट्रॉन्ग बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, 95 नहीं ब्रेक करना चाहिए। अगर मैं देखूँ तो एक अप्रॉक्स दो महीने से ये सेम सपोर्ट बन रहा है, तो ये इसको ब्रेक नहीं करना चाहिए। देखते हैं, क्योंकि तीन चार बार ये इसको टच करके ये मुड़ चुका है, तो इस बार देखते हैं क्या होता है। वैसे आज जो अभी आंकड़े आएंगे उसको वो भी बहुत मैटर करेगा, उसके ऊपर ही मैं एक वीडियो बना दूंगा आप लोगों के लिए। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, कमेंट करके बताइए अगर कोई मुझसे शिकायत है तो। और आप सबको बता दूं, इस चैनल पे मैं डेली मॉर्निंग से लेके नाइट तक का जो भी न्यूज़ होता है पूरे पाँच मिनट में आप सबके सामने लाकर रखता हूं। तो आ, ये कहीं ना कहीं अच्छी खबर आप लोगों के लिए रहेगी, क्योंकि अगर जो टीवी के साथ नहीं रह सकते हैं, टीवी नहीं देख सकते हैं सारा दिन, वो यहाँ हमारे चैनल पे रात को सोते वक्त या कभी भी जब फ्री हों तो वो पूरे के पूरे न्यूज़ सुन सकते हैं। तो दस टॉप न्यूज़ हम सेलेक्ट करते हैं जो कि एक्चुअल में वर्दी हैं और एक्चुअल में आपको उस न्यूज़ से फ़र्क पड़ता है। Thank you so much guys, thanks for watching this video.